हेलो दोस्तों दोस्तों आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं आज kabirdas ji का एक दोहा पढ़ा रही हूँ, तो चलो मैं शुरू करती हूँ। चंदन जैसा साधु है, सर्प ही सब संसार, ताके अंग लिपटा रहे, मन में नहीं विकार। सबसे पहले शब्दार्थ देख लीजिए। साधु का मतलब होता है सज्जन पुरुष और सर्प से मतलब सांप से है, ताके मतलब उसके, और विकार से मतलब यहाँ पर मन के विकारों से है, जैसे लोभ, माया, मोह आदि। इस दोहे में kabirdas ji ने बताया है कि यदि कोई व्यक्ति अंदर से मजबूत है, अच्छा है, सज्जन है, तो उस पर संसार की किसी भी बुराई का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। अब इसी बात को उन्होंने एक एग्जाम्पल से समझाया। उन्होंने चंदन के पेड़ का एग्जाम्पल दिया है कि जिस प्रकार चंदन के पेड़ पर सांप हमेशा लिपटे रहते हैं, पर चंदन के पेड़ की खुशबू कभी भी कम नहीं होती। जो सांप का जहर है वो चंदन के पेड़ की खुशबू पर कोई प्रभाव नहीं डालता। चंदन के पेड़ की खुशबू वैसी की वैसी ही बनी रहती है। अब इस दोहे का भावार्थ देख लीजिए। kabirdas ji कहते हैं कि सज्जन पुरुष चंदन के वृक्ष के समान होते हैं। जिस प्रकार चंदन के वृक्ष पर सांप लिपटे रहते हैं तो भी चंदन का वृक्ष कभी भी विषैला नहीं होता। उसी प्रकार सज्जन पुरुष पर संसार में व्याप्त किसी भी बुराई, माया, मोह, लोभ आदि का प्रभाव नहीं पड़ता। धन्यवाद।